Hello and welcome back my dear students, आप सभी का स्वागत है Okay English Academy पर एक बार फिर से। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Story Of English के वो क्वेश्चंस जो हर साल लगभग एग्जाम में आते हैं। ये आप Okay English Academy की तरफ से Story Of English का गेस क्वेश्चंस भी कह सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, मैं आपके लिए लेकर आया हूं इसको। और मैं समझता हूं कि प्रोज, पोएट्री और Story Of English, इस तीनों सेक्शन में जो सबसे डिफिकल्ट लगता है स्टूडेंट्स को वो Story Of English है। स्टार्ट uh, करते हैं हम आज आपके लिए टोटल थर्टी क्वेश्चंस हैं, ज्यादा नहीं है। सिक्स uh, चैप्टर्स हैं आपके 12th के सिलेबस में टोटल Story Of English में, और हर चैप्टर से लगभग चार पांच छह क्वेश्चंस हैं आज। स्टार्ट uh, करते हैं, आते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ऐसा नहीं है कि सिस्टमैटिक आपको मतलब चैप्टर वन, चैप्टर टू, चैप्टर थ्री ये मैं बता रहा हूं, सिस्टमैटिक वाली क्लास नहीं है, बल्कि ये क्लास है आपके लिए गेस क्वेश्चन, ये मिशलेनियस है। और दूसरी सबसे बड़ी चीज के मैं आपको प्रोज और पोएट्री का भी पहले इस तरह की क्लास करवा चुका हूं, तो आपने अगर उन क्लासेस को नहीं किया है तो आप गेस क्वेश्चंस 2023 ऐसा करके प्रोज पोएट्री कुछ आप सर्च करेंगे, मिल जाएगी आपको वो वीडियोस। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन ये है, ओल्ड English का पीरियड कब से कब तक है? आपको मालूम है कि English के तीन एजेस हैं, ओल्ड, मिडिल और मॉडर्न। सवाल यह है कि जो ओल्ड English है उसका पीरियड English में कब से कब तक का है, तो वो four four nine two one zero six six है। इसमें एडी लगा होता है। एडी का मतलब है एनो डोमिनी यानी ईस्वी, और जो बीसी होता है वो होता है बिफोर क्राइस्ट यानी ईस्वी पूर्व। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, मिडिल English का पीरियड कब से कब तक है? तो मिडिल English का जो पीरियड है वो 1150 से 1500 ईस्वी है। तो अब यहां पर एक जेन्युइन क्वेश्चन ये बनता है कि भाई जब चार सौ उनचास से दस सौ छियासठ ईस्वी तक ओल्ड English रहा है और मिडिल English 1150 से 1500 ईस्वी तक रहा है, तो बीच का जो पीरियड है वो कहां गया? यानी दस सौ छियासठ से लेकर ग्यारह सौ पचास ईस्वी का जो पीरियड है ये कहां गया? तो देखो माय डियर, 1066 में इंग्लैंड पर फ्रांस का आक्रमण होता है और इंग्लैंड को अपने कब्जे में ले लेता है फ्रांस। तो उस दौरान जो लगभग 100 साल का पीरियड है, इस दौरान English वहां की लैंग्वेज नहीं रह जाती है। वहां कोर्ट की लैंग्वेज, डिप्लोमेसी की लैंग्वेज है ना, रॉयल फैमिलीज की लैंग्वेज, कॉमन पीपल पे जबरदस्ती इसको थ्रश कर देना, तो उनकी भी लैंग्वेज धीरे धीरे फ्रेंच होने लगी। लेकिन वहां चर्च के पादरियों ने, प्रीस्ट ने इस लैंग्वेज को जिंदा रखा और फिर अंदर ही अंदर इसको प्रोपैगेट करते रहे। तो फाइनली 1150 में मिडिल English का जो स्वरूप है फिर से दोबारा रिवाइव होता है और तब 1150 से 1500 ईस्वी तक मिडिल English का पीरियड होता है। इस दौरान हम कह सकते हैं कि जो English है वो स्टेट ऑफ फ्लक्स की अवस्था में रही, मतलब बौराती हुई, उसका कोई पैटर्न नहीं रहा, उसका कोई आश्रयदाता नहीं रहा। I hope कि ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आते हैं मॉडर्न English की तरफ। बेटा मॉडर्न English कहते हैं हम, ये अभी जो चल रहा है, हम जो यूज कर रहे हैं, वो भी आपकी मॉडर्न English है। तो ये 1150 से शुरू होता है and till now, from 1500 till now, 1500 ईस्वी से अभी तक की जो English है वो मॉडर्न English कहलाती है। आगे चलते हैं। जिस तरह से हिस्ट्री में जो एजेस हैं वो एंशिएंट, मिडाइवल और modern, in the same way you can say old English, middle English and modern English, उसका जो पीरियड है ना लगभग वो सेम ही है। आगे चलते हैं। Runic alphabet was the feature of, was the feature of, ये जो फीचर थी, फीचर बोलते हैं हम खूबी को, विशेषता को। तो रूनिक अल्फाबेट कौन से English की विशेषता थी मेरे भाई? ओल्ड English की। अभी रूनिक अल्फाबेट होता क्या है? तो देखो जैसे रूनिक अल्फाबेट, जैसे हम ए लिखते हैं ना, एक्चुअली ये जर्मन लोग लैटिन में इस तरह से लिखा करते थे, जर्मन लोग वहां के जो ये आ, हाँ लैटिन लोग इसको लिखा करते थे। मैं बताता हूं, ये ये एक्चुअली एक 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 सीधी रेखा होती थी, है ना, कोई कभी कोई त्रिशूल का शेप होता था इसमें, लाइक ये इस तरह से, ये इस तरह से कोई शेप होता था, मतलब ज्यादातर इसमें रेखाएं जो है सीधी रहती थी इस तरह से। तो ये ये रूनिक अल्फाबेट कहलाता है। इसमें एरो, एक्स, है ना, कोई लाइन, स्ट्रेट लाइन, इस तरह का शेप होता था, ये रूनिक अल्फाबेट कहलाता था। और ए से लेकर जेड तक जितने भी लेटर्स हैं इन सारे लेटर्स का होता था। ये ओल्ड English में ऐसे ही अल्फाबेट यूज किया जाता था। आगे बढ़ते हैं। ग्रेट वॉवेल शिफ्ट ड्यूरिंग, आपको मालूम है कि English के प्रोनाउंसिएशन में बहुत सारी चेंजिंग्स हुई थी मिडिल English के दौरान, और उस दौरान लैंग्वेज में एक थोड़ा शिफ्ट भी हुआ था, चेंजिंग हुई थी, बदलाव हुआ था। क्यों? क्योंकि उसमें लॉन्ग वॉवेल को इंट्रोड्यूस किया गया था। पहले शॉर्ट वॉवेल होता था, लाइक फिट, सिट, है ना, गो, ये सब, लेकिन फाइन, है ना, आ, ये स्काइप, ठीक है, लाइक बहुत सारे आप जो भी वर्ड्स बोलो जिसमें थोड़ा स्ट्रेच करना पड़े, है ना, ये ये सारे जो वॉवेल्स हैं, ये लॉन्ग वॉवेल का जो इंट्रोडक्शन हुआ था वो मिडिल English पीरियड में हुआ था, और टेक्निकली उसी को हम आ, ये ग्रेट वॉवेल शिफ्ट कहते हैं, और ये इंट्रोड्यूस हुआ था आपको मिडिल English पीरियड में। और मिडिल English पीरियड में भी अगर क्वेश्चन आए अर्ली मिडिल English या फिर लेटर मिडिल English में, then you will have to say later middle English. आगे चलो, फादर ऑफ मॉडर्न नॉवेल। <clears throat> आप कहीं कहीं पर देखोगे, अगर आप गूगल करोगे ना तो कुछ सवाल के जवाब आपको सही भी मिलेंगे, कुछ के गलत भी मिलेंगे। वो एक्चुअली गूगल का आंसर नहीं होता है, जो वेबसाइट्स उस पे होती हैं, जो अपने साइट्स पर अपलोड करती हैं, जितना बढ़िया एसईओ होता है वो वेबसाइट्स ऊपर में सबसे पहले दिखती हैं। तो ये अ, अगर आप किसी चीज को गूगल करते हो और आपको अगर कोई आंसर आ रहा है, ट्रस्टवर्दी वेबसाइट्स है, तो भाई वो आंसर सही है, ठीक है। और अगर नहीं तो फिर वो आंसर जरूरी नहीं कि सही हो। वैसे आंसर के लिए आप विकीपीडिया पर जाया करो, वहां पे बिल्कुल सटीक आंसर होता है। खैर, तो अगर आप father of modern novel search करेंगे तो कहीं पर आपको जेन ऑस्टन भी आएगा। इसको लेकर के स्टूडेंट्स ने पिछली बार भी डिस्कस किया था काफी मुझसे कि सर जेन ऑस्टन दे रखा है गूगल पे, बट आपकी टेक्स्ट बुक भी तो है, आप टेक्स्ट बुक में जाओ, वहां पर जेन ऑस्टन नहीं रिचर्डसन दिया हुआ है, वो रिचर्डसन जिन्होंने पामेला नाम की बुक को लिखा है। तो अगर आपको क्वेश्चन आता है फादर ऑफ मॉडर्न नॉवेल तो आपका आंसर होगा रिचर्डसन। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा pioneer of modern novel. Pioneer पता है किसको बोलते हैं? फादर में और पायनियर में क्या फर्क है? What is the difference between father and pioneer? Father is the one who shows, who actually establishes a vision, and pioneer is the one who shows a way, who gives a glance only. मतलब कहने का ये है कि जो एक एक्यूरेट विजन दे कि हाँ भाई ये चीज ऐसी होती है, सबसे पहले उसको हम फादर बोलते हैं। और जो उसकी एक झलक दिखा देता है कभी, बट वो एक्यूरेट विजन नहीं दे पाता। हाँ, उसका काम है कि वो एक झलक दिखा देगा कि आ, इस तरह की चीजें हो सकती हैं। वो तो मॉडर्न नॉवेल की झलक सबसे पहले दिखाया था आ, इन्होंने, बुनियान ने।
जिन्होंने डैनियल डिफो नाम से एक नॉवल लिखा था। ये Bunyan is called the father, the, the pioneer of modern novel, and Richardson is called the father of modern novel. आपका अगला क्वेश्चन होगा father of historical novel. Historical novel आप जानते हैं क्या होता है? देखो, होगा तो वो एक नॉवेल ही, बट उसमें हिस्ट्री की बात होगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर, अ, किंग अशोका पे या फिर नेपोलियन पे, अ, या फिर हिटलर पे कोई एक नॉवेल लिख दे, उस बंदे के लाइफ हिस्ट्री को पूरे को डिस्कस किया जाए, लेकिन एक नॉवेल के रूप में, एक कहानी के रूप में वहां पे, तो वो हिस्टोरिकल नॉवेल कहलाता है कि हिस्ट्री के बंदों पे कहा को कहानी, अ, मतलब, अ, सेट करके उस पे और अगर कोई नॉवेल लिखता है तो इससे रीडर्स का ना इंटरेस्ट बरकरार रहता है, तो वो हिस्टोरिकल नॉवेल कहलाता है। तो वॉल्टर स्कॉट हैं, ये हिस्टोरिकल नॉवेल के फादर कहलाते हैं, इन्होंने उसकी शुरुआत की थी। Drama has come from, drama कहां से आया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये ग्रीक वर्ड से आया है, यूनान की लैंग्वेज थी वो। Normans were from, Normans, Normandy, ये लोग जो हैं फ्रांस के रहने वाले थे, इन्होंने ही 1066 में इंग्लैंड पे अटैक किया था। नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट कब, कब, कब हुआ? टुक प्लेस इन 1066, और इसी को हम बैटल ऑफ हेस्टिंग के नाम से भी जानते हैं। बैटल ऑफ हेस्टिंग ये 1066 में हुआ था। द नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला 13, printing technology developed in, printing technology कब डेवलप हुई थी? 1466 में, सॉरी 1476 में, 1476 में। कहां? इंग्लैंड की बात हो रही है ये। बट अगर यूरोप की बात आए, that when did the printing technology develop in England, in, in, in England, then the correct answer would be John, uh, who, who developed the printing technology in Europe first, तो जॉन गुटेनबर्ग होगा। बट इन इंग्लैंड तो फिर वो विलियम कैक्सटन होगा, एंड इन द ईयर तो 1476। ऐसे समझो कि अगर सबसे पहले यूरोप में किसने प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी को डेवलप किया ये सवाल आए तो बोलना कि भाई जॉन गुटेनबर्ग ने। कहा जाए इंग्लैंड में सबसे पहले किसने किया तो बोलना विलियम कैक्सटन ने। और विलियम कैक्सटन ने कब किया तो 1476 में। आगे चलो, books by William Shakespeare. William Shakespeare की लिखी हुई किताबें बड़ी फेमस हैं भाई, बड़ी फेमस हैं। रिपीटेडली इससे सवाल आते हैं, repeatedly the questions are asked from, uh, the same कि, uh, what are the books written by William Shakespeare, then they are Othello, Macbeth, Julius Caesar, Hamlet, King Lear, As You Like It, Tempest, Midsummer Night's Dream. बहुत सारी बुक्स हैं जो इनकी लिखी हुई हैं। ये जो हैं आप इनको याद रखोगे, अक्सर इनमें, इनमें से क्वेश्चंस आते हैं।
अब, अब कुछ और हम मुल्क राज आनंद की कुछ फेमस नॉवेल्स की बात कर लें तो कूली है, अनटचेबल है, ये मुल्क राज आनंद का लिखा हुआ है। मॉडर्न, अ, अगर, अगर, अगर हम नॉवेल के, English नॉवेल के, इंडियन English नॉवेल के ट्रायो की बात करें तो तीन ऐसे बंदे हैं जो इसमें आते हैं। एक राजा राव हैं, दूसरा मुल्क राज आनंद हैं और तीसरा, अ, ये आर के नारायण है। आर के नारायण जिन्होंने द गाइड लिखा था, है ना, अ, वो, वो आर के नारायण जिस पर 1965 में राज कपूर की फिल्म बनी थी the guide by R K Narayan, तो वो R K Narayan, serpent and the rope वाले राजा राव और ये, अ, जो कूली अनटचेबल वाले मुल्क राज आनंद, इन तीनों को त्रिमूर्ति कहा जाता है, अ, इन-, भारतीय अंग्रेजी उपन्यास की, इंडियन English नॉवेल की। Serpent and the rope, Kanthapura, ये सब राजा राव का लिखा हुआ है। <clears throat> The God of small things बड़ी फेमस बुक है, ये English नॉवेल है, अरुंधति रॉय की लिखी हुई है। उसमें एक द वाइट टाइगर है जो अरविंद अडिग का लिखा हुआ है, ये सब फेमस बुक्स हैं। द फर्स्ट इंडियन नॉवेल, पहली इंडियन नॉवेल की अगर बात करें तो राजमोहन्स वाइफ है और इसके लिखने वाले बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय हैं। अ, 1874 में ये नॉवेल, 64 में ये नॉवेल, नॉवेल लिखी गई थी, बहुत फेमस नॉवेल है ये। And as well one more thing, uh, I would like to say कि, अ, अगर इनके बारे में आए कि कोई ऐसा इंडियन नॉवेलिस्ट जिसको नोबेल प्राइज मिला था, तो भाई वी एस, वी एस नायपॉल हैं। 2009 में उनको a house for mister Biswas के लिए मिला था नोबेल प्राइज, ठीक है। आगे चलते हैं। First comedy drama Roaster Doster लिखा, रॉस्टर डॉस्टर है, अ, जिसको निकोलस उडाल ने लिखा था। It was written by Nicholas Udall, ठीक है। तुम लोगों को लग रहा होगा मैं ये चीजें डिस्कस क्यों कर रहा हूं, अरे ये सिलेबस का पार्ट है तुम्हारे यार, 10 क्वेश्चन रहते हैं लगभग ऑब्जेक्टिव के इसमें। Expression of life through the medium of language novel है। नॉवेल का डेफिनेशन अगर पूछे व्हाट इज अ नॉवेल, उपन्यास क्या है, it's a vital record of what we see, feel and, uh, express, है ना, दैट इज कॉल्ड। जो कुछ भी हम अपने आसपास सोसाइटी में देखते हैं, महसूस करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, उसका एक वाइटल रिकॉर्ड, बड़ा रिकॉर्ड जो है ना, वो नॉवेल कहलाता है। It's expression of life through the medium of language, मतलब भाषा के माध्यम से अपने जीवन को जो आप जीते हैं, व्यतीत करते हैं, उसके बारे में डिलीवरी जो है वही लैंग्वेज है। एमा प्राइड एंड प्रेजुडिस, ये बुक बहुत फेमस है, ये जेन ऑस्टन की लिखी हुई है। आगे चलो नेक्स्ट वन। अगर आप लोगों को इसी क्वालिटी की English चाहिए, जो बिहार में सबसे ज्यादा क्वालिटी अगर आपको English की कहीं मिलती है तो Okay English Academy है। हम बिहार की English को, अ, अच्छा करने के लिए प्रतिबद्ध हैं इस चैनल पर। We are determined to work on level of English of Bihar and, uh, you are the guys who, who are taking your exam in 2023.
And I would like you to come on this platform to groom your English, whether it's, uh, about English speaking or about your language and literature. The exam that you are gonna take in 2023, if you want to prepare your English paper, because throughout the year you prepared for your science, commerce and arts paper. But if you want to, uh, uh, you are lacking time, you're having only 1 or one and a half or 2 months remaining. Uh, then and, and in this very short span of time, if you want to get good marks, grab good marks, then we have kicked off, we have initiated Crash Course 2023. 2022-23 में एग्जाम देने वाले स्टूडेंट्स के लिए Okay English Academy ने जो क्रैश कोर्स लॉन्च किया है, आप 15 से 20 दिनों के अंदर अपने English की प्रिपरेशन कर सकते हैं। Within 15 to 20 days they are enough for you. हमारे स्टेट टॉपर्स हैं ये, 10 में से 10 स्टेट टॉपर बिहार बोर्ड के। देखो वहां रैंक 1 2 4 5 6 ये सब ये, ये आपको दिखेगा। जैसे ही आप प्ले स्टोर पे जाकर Okay English Academy को डाउनलोड करोगे ना, तो आपको ये वाला कोर्स जहां पे दिखे क्रैश कोर्स 2023 और बिहार बोर्ड, आपको आंख बंद करके इस कोर्स से जुड़ जाना है। कोई दिक्कत और परचेज कर लेना है अगर आपको ऑनलाइन परचेजिंग करनी आती हो तो। अगर कोई दिक्कत होती है उसमें परचेज करने में या कोई क्वेरी चाहिए, क्वेरी के लिए आप इतने सारे नंबर्स हैं, आप इनमें से किसी पे भी कॉल करके क्वेरी कर सकते हो, बात कर सकते हो। और सबसे बड़ी चीज, फी कितनी लग रही मालूम है? हमने 599 में इसको स्टार्ट करा था, ओनली 399 ले रहे हैं आप। सिर्फ English नहीं, Hindi, उर्दू, मैथिली और संस्कृत जिनका है उनके लिए भी तैयारी होती है हमारे यहाँ, और कंप्लीट फ्री है वो English लेने पर। ना तो आपको Hindi की कोई फी देनी है, ना English की, ना सॉरी, ना Hindi की, ना उर्दू की, ना मैथिली की, ना संस्कृत की। चलो ये और एग्जाम मंथन लॉन्च हो रहा है 15 दिसंबर को। एक ऐसा कोर्स कि 90 मिनट में आपके English, Hindi और उर्दू की तैयारी हो जाए। लेकिन इस पे मैं अभी डिस्कस नहीं करूंगा, अभी मैं Story Of English के बारे में बताने वाला हूं। ये जो एग्जाम मंथन है वो आप 15 दिसंबर से लेकर एग्जाम की रात तक जुड़ सकते हैं। The golden gate, इसको विक्रम सेठ ने लिखा है, और ये द गोल्डन गेट ही नहीं, एक और किताब है बड़ी फेमस है, ए सुटेबल बॉय, और इन्होंने अब ए सुटेबल गर्ल भी लिखा है। तो a suitable boy, a suitable girl, the golden gate, ये सारी बुक्स विक्रम सेठ की लिखी हुई है। ये विक्रम सेठ सिर्फ नॉवेलिस्ट ही नहीं है बल्कि एक पोएट भी हैं, जिन्होंने मैट्रिक में पढ़ा होगा फ्रॉग एंड नाइटिंगेल करके एक है वहां पे पोएम, बहुत इंटरेस्टिंग है, वो इनकी विक्रम सेठ की लिखी हुई है। आगे चलो, the first English tragedy Gorboduc जो है, इसको थॉमस नॉर्टन और थॉमस, थॉमस सैकविल ने लिखा था। ये सब ड्रामेटिस्ट हैं अंग्रेजी के। Between which set of dates did Shakespeare live, मतलब कौन सा सेट ऑफ डेट है, कब से कब तक शेक्सपियर जिंदा रहे, तो वो था 1564 से 1616। अगला है तुगलक इज रिटन बाय, यानी तुगलक को किसने लिखा है? गिरीश कर्नाड ने लिखा है। ये बहुत बड़े ड्रामेटिस्ट रहे हैं इंडिया के, English, इन्होंने कन्नड़ में भी लिखा है। Who is the writer of David Copperfield? बहुत फेमस बुक है ये डेविड कॉपरफील्ड, इसको चार्ल्स डिकेंस ने लिखा है। A tale of two cities ये भी इन्होंने लिखा है। In India English is used as a, हमारे देश भारत में English सेकंड लैंग्वेज के रूप में यूज की जाती है, हालांकि इसका स्टेटस अभी ग्लोबल लैंग्वेज का है। अगला है industrial revolution took place in, यानी इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आप जान रहे होंगे औद्योगिक क्रांति कहां शुरू हुई थी, तो that started in England, all of you are aware. Who published a dictionary of the English language in 1755? तीन क्वेश्चंस हैं यहाँ पे। सबसे पहली चीज के English की पहली डिक्शनरी कौन थी, तो इसका जवाब है a dictionary of the English language. The second question के the first dictionary of English was published in the year, तो 1755, 1755 में, ठीक है, कि पहली डिक्शनरी भाई English की कब प्रकाशित हुई। And the third question is that who is the lexico, who is the first lexicographer of the world? बाहर दुनिया का पहला लेक्सिकोग्राफर कौन है? मैं English की बात कर रहा हूं, I am talking about English language and literature. That who is the first guy who compiled the English dictionary first in the world? And the term I used, lexicographer, actually that is a term which is used for the guy who compiles the dictionary. जो लेक्सिकोग्राफर है ना, वो वो टर्म है जो उनके लिए यूज होता है जो डिक्शनरी को कंपाइल करते हैं, उसको संकलित करते हैं, इकट्ठा करते हैं। तो वो पहले थे डॉक्टर सैमुअल जॉनसन, और इन्होंने ही मेटाफिजिकल वाला जो वर्ड है ना, वो वर्ड भी इन्होंने ही दिया था। He coined the term, the, the word metaphysical. हालांकि मेटाफिजिकल, देखो बात समझो, मेटाफिजिकल पोएट्री इन्होंने नहीं लिखी, मेटाफिजिकल पोएट ये नहीं थे, बल्कि इन्होंने वो टर्म जो है ना, वो वो टर्म जो वो मेटाफिजिकल वर्ड है वो इन्होंने दिया था। अगला है from which dialect has the modern English developed. आपको पता होगा कि मॉडर्न English, ये ओल्ड मिडिल English के बहुत सारे डायलेक्ट थे, चाहे ओल्ड English हो या मिडिल English हो, डायलेक्ट तो दोनों के रहे हैं, बोलियां दोनों की रही हैं। ओल्ड English के चार डायलेक्ट थे, मिडिल English के पांच डायलेक्ट थे। मिडिल English के पांच डायलेक्ट कौन कौन से थे? तो वो था northern, southern, East Midland, West Midland और केंटिश। ये जो पांच डायलेक्ट्स हैं मिडिल English के, उनमें से जो ईस्ट मिडलैंड वाली बोली थी, जो डायलेक्ट था, उसी डायलेक्ट से अभी की जो मॉडर्न English है वो निकली है। सवाल यही है कि आज की जो English है जो हम यूज करते हैं, ये किस डायलेक्ट से, किस बोली से निकली है? Then that is East Midland dialect.
वीडियो मैं यहीं पर एंड करता हूं, लेकिन अभी मैं आपको एक ऑनेस्ट सा मशवरा देना चाहूंगा। ऑफर है, फायदा उठा लो। ओनली 399 में आपके English की कंप्लीट तैयारी, Hindi की कंप्लीट तैयारी, English की कंप्लीट तैयारी, Urdu की कंप्लीट तैयारी, English की कंप्लीट तैयारी, मैथिली की कंप्लीट तैयारी, English की कंप्लीट तैयारी और संस्कृत की कंप्लीट तैयारी। और सबसे बड़ी चीज, जिस टाइम में क्लिक करोगे, जिस चैप्टर पे आप वो चैप्टर पढ़ सकते हो। तो इसके लिए ऐसा है भी नहीं कि कोर्स कब हमारा कंप्लीट होगा। कोर्स कंप्लीट है, आपको बस क्लिक करना है टॉपिक पे और वो आपको मिल जाएगा। तो इससे बढ़िया क्या मौका हो सकता है। तो these are the numbers, just make a call and join the course. अगर आप डायरेक्ट परचेस करना जानते हो तो आप कर सकते हो। Love you lot, have a great night my dear, see you tomorrow with a very special video, and keep learning, keep rocking. All the very best for your examination.